Welcome to MotoReviews. आज हम बात करने वाले हैं ऑल न्यू 2021 Kawasaki Ninja 300 BS6 की लॉन्चिंग डिटेल। आप में से काफ़ी ज़्यादा व्यूअर्स एंड सब्सक्राइबर इस बाइक के लॉन्च की वेट कर रहे हैं। एक साल से ऊपर हो चुका है इस बाइक को इंडियन मार्केट से डिसकंटिन्यू हुए एंड कहा जा रहा है कि ये बाइक परमानेंटली इंडियन मार्केट से डिसकंटिन्यू हो चुके, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। अपकमिंग 2021 Kawasaki Ninja 300 BS6 का आपको लॉन्च बहुत ही जल्द देखने को मिलेगा इंडियन मार्केट में। क्या कुछ इस बाइक में आपको चेंजेस देखने को मिलेंगे, प्राइस कितना देखने को मिलेगा एंड इस बाइक का इंडियन मार्केट में लॉन्च कब होगा, सारी डिटेल एंड कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए इस रिव्यू को जरूर आप एंड तक देखिए। Kawasaki Ninja 300 BS6 में आपको क्या कुछ स्पेसिफिकेशन मिलते हैं। इंजन में इसमें आपको 296 सीसी का liquid cool BS6 compliant engine मिलता है इस बाइक में आपको। पावर इस बाइक की आपको 39 एचपी की पावर जनरेट करेगा ये बाइक। टॉर्क इसमें आपको 27 न्यूटन मीटर ऑफ टॉर्क मिलता है। नंबर ऑफ गियर्स इसमें आपको 6 स्पीड गियर मिल जाएंगे। नंबर ऑफ सिलेंडर इसमें आपको ट्विन सिलेंडर मिलते हैं। सीट हाइट इस बाइक की 785 mm की है। फ्यूल टैंक इसमें आपको 17 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाएगा। डिस्क का साइज फ्रंट में इसमें आपको 290 mm पेटल डिस्क देखने को मिलेगा with dual piston. Rear disc का साइज इसमें आपको 220 mm पेटल डिस्क देखने को मिल जाएगा विद ड्यूल पिस्टन। टायर का साइज फ्रंट में इसमें आपको 110/70/17 इंचेस का एमआरएफ का टायर देखने को मिलता है फ्रंट टायर में। रेयर टायर इसमें आपको 140/70/17 इंचेस का एमआरएफ का टायर देखने को मिल जाएगा। सस्पेंशन में फ्रंट में इसमें आपको 41 mm के टेलीस्कोपिक हाइड्रोलिक फोर्क्स देखने को मिलते हैं फ्रंट सस्पेंशन में। रेयर सस्पेंशन में बॉटम लिंक मिल जाएगा। Kawasaki Ninja 300 BS6 में आपको क्या कुछ New Changes देखने को मिलेंगे। इस बाइक में आपको ऑल न्यू BS6 compliant engine मिल जाता है। BS4 में इसमें आपको हॉलोजन हेडलाइट देखने को मिलती थी। BS6 में इसमें आपको एलईडी डीआरएल हेडलाइट देखने को मिल जाएगी। इस बाइक में आपको all new long and improve visor भी देखने को मिलेगा एंड इसमें आपको लेटेस्ट 2021 कलर्स एंड ग्राफिक भी देखने को मिल जाएंगे। Kawasaki Ninja 300 BS6 में आपको क्या कुछ फीचर्स ऑफर किए जाते हैं। इस बाइक में आपको फुली एलईडी डीआरएल हेडलाइट देखने को मिल जाएगी एंड इसमें आपको analogue plus digital meter console भी मिल जाएगा। ड्यूल चैनल एबीएस भी इस बाइक में आपको मिलता है एंड इसमें आपको engine cooling technology liquid cool मिल जाएगी। इस बाइक में आपको स्लिपर एंड असिस्ट क्लच भी मिलता है। अगर इस बाइक के हम ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात करेंगे, टॉप स्पीड इस बाइक की आपको 192 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से मिलती है। सिटी में ये बाइक जो एवरेज जनरेट करेगा 25 किलोमीटर पर लीटर के हिसाब से ये बाइक टोटल एवरेज जनरेट कर लेगा। इस बाइक में आपको रिफाइंड इंजन देखने को मिलता है एंड इसमें आपको स्पोर्टी डिजाइन भी देखने को मिल जाएगा। इस बाइक में आपको एक्सलेंट हैंडलिंग भी देखने को मिलता है। एज सच इस बाइक में आपको कोई भी वाइब्रेशंस नहीं फील होंगे एंड इसमें आपको कोई भी हीटिंग इश्यूज नहीं फेस होंगे। Kawasaki Ninja 300 BS6 में आपको टोटल कंफर्टेबल राइडिंग पोजीशन मिल जाएगा। अगर इस बाइक के हम ओवरऑल प्राइस की बात करेंगे, BS4 का प्राइस आपको two lakh ninety nine thousand ex showroom देखने को मिलता है।
BS6 का प्राइस आपको two lakh fifty thousand ex showroom देखने को मिल जाएगा। तो फिफ्टी थाउज़ेंड रुपीज़ इस बाइक का प्राइस कम हो जाएगा। ये कैसे मुमकिन हुआ है ये मैं आपको बता देता हूँ। जितने भी इसके पार्ट्स थे पहले इंपोर्ट कराए जाते थे फ्रॉम थाईलैंड एंड इंडोनेशिया, अब जितने भी इसके पार्ट्स हैं फ्रॉम हेडलाइट टू इंजन सारे मेड इन इंडिया रहेंगे, जिसके कारण इस बाइक की ओवरऑल कॉस्ट रिड्यूस हो जाएगी। तो इसका प्राइस आपको two lakh fifty thousand ex showroom pay करना पड़ेगा। अगर इस बाइक के हम लॉन्च की बात करेंगे, Kawasaki Ninja 300 BS6 का लॉन्च आपको मार्च 2021 में देखने को मिल जाएगा। तो फिलहाल जो इन्फॉर्मेशन मेरे पास थी मैंने आपसे डिस्कस की। स्टिल आपके कोई डाउट्स या कभी भी कोई क्वेश्चन होता है मुझे इंस्टाग्राम पे डायरेक्ट मैसेज करें, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई दूंगा। तो आज के लिए बस इतना ही। आज के रिव्यू को हम इधर ही वाइंड अप करते हैं।